नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति के विरोध में दौड़े पूर्व विधायक अमित महतो। खतियान मैराथन दौड़ के सिलसिले में सिल्ली के पूर्व विधायक अमित महतो साहेबगंज पहुंचे। इस दौरान अपने समर्थकों के साथ गुरुवार को 21 किलोमीटर की दौड़ की लगाई। दौड़ घाट जमनी पंचायत के सरकंडा चौक से शुरू होकर राजमहल मंगल हाट मुख्य सड़क होते हुए प्रखंड कार्यालय की ओर रवाना हुई। इस मौके पर पूर्व विधायक ने कहा है कि अब जनता जग गई है, जब तक खतियान आधारित नियोजन नीति नहीं बनेगी तब तक लोगों को रोजगार में अधिक से अधिक भागीदारी नहीं हो पाएगी। बता दें, Jharkhand में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित नियोजन नीति लागू करने व साठ चालीस के विरोध में सिल्ली विधानसभा के पूर्व विधायक अमित महतो ने अपने समर्थकों के साथ इक्कीस किलोमीटर की दौड़ लगाई। इस दौरान उन्होंने बेरोजगारों को रोजगार समेत मान सम्मान मिलने पर जोर दिया। बताया है कि उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर 10 फरवरी को घर से निकले थे। सभी विधानसभा की दौड़ लगाते हुए उन्नीस जून को अपने घर वापसी करेंगे। Jharkhand की राजधानी Ranchi में मौसम का मिजाज गुरुवार की दोपहर से बदल गया है। सुबह से काफ़ी तेज धूप थी, घर से निकलना मुश्किल हो रहा था। दोपहर में भी तेज धूप व गर्मी से लोग बेहाल थे। इसके बाद मौसम ने करवट ली है, इससे लोगों ने राहत भरी सांस ली। बता दें, Ranchi के कई इलाकों में झमाझम बारिश हुई है। बारिश से तापमान में गिरावट आने से लोगों को सुकून मिला है। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के मुताबिक राज्य में 26 अप्रैल तक बारिश के आसार हैं। मौसम को देखते हुए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। बता दें, Jharkhand में गुरुवार को मौसम ने करवट ली है, इससे लोगों को सुकून मिली। तपती गर्मी से बेहाल लोगों ने मौसम का मिजाज बदलने से राहत भरी सांस ली है। झमाझम बारिश से लोगों को राहत मिली है। मौसम विभाग के अनुसार 26 अप्रैल तक बारिश के आसार हैं। नक्सलियों ने Jharkhand बिहार में 48 घंटे बंद का किया ऐलान। Jharkhand के चतरा में 3 अप्रैल को पुलिस मुठभेड़ में नक्सली समूह भाकपा के पाँच सदस्यों के मारे जाने से आक्रोशित नक्सली समूह ने बिहार Jharkhand के नक्सल बहुल इलाकों में गुरुवार से 48 घंटे के बंद का ऐलान कर दिया है, जिसे देखते हुए दोनों राज्यों के पुलिस और सुरक्षा बलों की चौकसी बढ़ा दी गई है। बंद का पालन नहीं करने पर नक्सलियों ने ग्रामीणों को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी है। इस धमकी के मद्देनजर बिहार के कई जिले जैसे गया, औरंगाबाद, शेखपुरा, लखीसराय, मुंगेर, नवादा, जहानाबाद, अरवल, रोहतास, कैमूर और अन्य जिलों में हाई अलर्ट पर रखा गया है। पुलिस और सुरक्षा बल के जवान विशेष सतर्कता बरत रहे हैं। वहीं नक्सल बहुल गया जिले के इमामगंज के एसडीपीओ मनोज राम ने कहा है कि हम नक्सल समूह पर नजर रख रहे हैं और ग्रामीणों को सतर्क रखने के लिए कहा गया है।
बाबूलाल मरांडी ने शराब घोटाला में मुख्यमंत्री पर लूट में शामिल होने का लगाया आरोप। शराब बिक्री में अनियमितता का आरोप लगाते हुए पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से इसमें शामिल उत्पाद विभाग के अधिकारियों पर कार्रवाई करने की मांग की है। बीजेपी प्रदेश कार्यालय में मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि गलत उत्पाद नीति की वजह से राज्य को करीब 450 करोड़ रुपए की राजस्व क्षति हुई है। इसके लिए दोषी अधिकारियों को चिन्हित कर राज्य सरकार कार्रवाई करे। वहीं Jharkhand में शराब घोटाला होने की आशंका जताते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि छत्तीसगढ़ शराब कंसल्टेंट, छत्तीसगढ़ सप्लायर और Jharkhand उत्पाद विभाग ने मिलकर यहां के सरकारी राजस्व को 450 करोड़ का उत्पाद राजस्व का घाटा पहुंचा दिया है। छत्तीसगढ़ में ईडी की ताबड़तोड़ कार्रवाई और कंस्टेट से ईडी की पूछताछ से एक्साइज विभाग के अधिकारी घबराए हुए हैं। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री को इस संबंध में संज्ञान लेकर गंभीरता से कदम उठाना चाहिए। Jharkhand में अब बच्चों के साथ मां को भी मिलेगा पौष्टिक आहार। Jharkhand में पाँच वर्ष तक के बच्चों को कुपोषण मुक्त करने के लिए छियानवे एमटीसी चलाए जा रहे हैं। इन उपचार केंद्रों में हर साल करीब दस हजार कुपोषित बच्चों को पंद्रह से तीस दिनों तक रख कर उपचार किया जाता है। उन्हें स्पेशल आहार भी इस दौरान दिया जाता है। बता दें, मुख्य रूप से आर्थिक और सामाजिक रूप से कमजोर परिवार को इसके लिए एक सौ तीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से परिवार को वेजेज भी दिया जाता है। अब बच्चों के साथ साथ मां को भी पौष्टिक आहार के साथ अन्य सुविधाएं मिलेंगी। अब Jharkhand सरकार ने एक और पहल की है। कुपोषित बच्चों की मां को भी एमटीसी में रहने के दौरान तक पौष्टिक आहार और आयरन फोलिक एसिड की गोली दी जाएगी। इससे बच्चे के साथ साथ मां को भी कुपोषण और एनीमिया से लड़ने में मदद मिलेगी। बता दें, सेंटर को लेकर स्वास्थ्य विभाग और रिम्स के पीएसएम विभाग के संयुक्त रिसर्च में जो रिपोर्ट सामने आई है वो चौंकाने वाला है। पद्म भूषण से सम्मानित कड़िया मुंडा को पीएम मोदी ने दी जन्मदिन की बधाई। देश के पूर्व कोयला मंत्री पद्म भूषण से सम्मानित कड़िया मुंडा का गुरुवार को जन्मदिन था। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फोन कर उन्हें जन्मदिन की बधाई दी है और स्वास्थ्य की जानकारी ली। बता दें, कड़िया मुंडा से जब पूछा गया कि पीएम मोदी से क्या बात हुई, मुस्कुरा कर टल गए। उन्होंने कहा है कि ये प्राइवेट बातचीत थी जिसे सार्वजनिक नहीं किया जा सकता। Ranchi के सांसद संजय सेठ ने घर जाकर कड़िया मुंडा को बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि हमारे गार्जियन हैं, आशीर्वाद लेने आए हैं। सांसद संजय सेठ ने कहा है कि 80 के दशक में जब वे भाजयुमो Ranchi के जिला अध्यक्ष थे तब उनके मार्गदर्शन में आगे बढ़ा और आज यहां तक पहुंचा हूं। लोकसभा के पूर्व उपाध्यक्ष के बारे में कहा है कि जो कोयला मंत्री रहकर अपने कपड़े गंदे नहीं किए तो यह कड़ी बात है।
बन्ना गुप्ता ने बकोरिया मुठभेड़ पर सीबीआई की जांच पर उठाए सवाल। पलामू के बकोरिया मुठभेड़ को लेकर न्यायालय में दाखिल सीबीआई की क्लोजर रिपोर्ट पर राजनीति शुरू हो गई है। राज्य सरकार के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इसे लेकर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि सीबीआई द्वारा क्लोजर रिपोर्ट दाखिल करना अनुचित है। वे पीड़ित परिवारों के साथ हैं और आगे की कानूनी लड़ाई लड़ेंगे। मंत्री ने आरोप लगाया है कि केंद्रीय एजेंसियां एक तरफा काम करती है। एजेंसियां सिर्फ विपक्षियों के विरोध ही कार्रवाई करने में सक्षम है। इस कांड में दर्जनों गवाहों की गवाही और फोरेंसिक फोटोग्राफिक्स एवं अन्य प्रकार के सबूत उपलब्ध होने के बावजूद क्लोजर रिपोर्ट समर्पित करना सीबीआई की कार्यप्रणाली पर प्रश्न चिन्ह लगता है। सत्य की लड़ाई में उनका पूर्ण समर्थन पीड़ित परिवारों के साथ रहेगा और सत्य की जीत भी होगी। माफिया अतीक हत्याकांड के बाद Jharkhand भी अलर्ट पर। माफिया अतीक हत्याकांड के बाद Jharkhand भी अलर्ट पर है। यहाँ भी अमन चैन बिगाड़ने की कोशिश हो रही है। पुलिस प्रशासन सोशल मीडिया पर पैनी नज़र बनाए हुए हैं। बता दें, पिछले दिनों उत्तर प्रदेश के प्रयागराज स्थित कॉलिन अस्पताल कैंपस में नेता सह माफिया अतीक अहमद और उनके भाई अशरफ की सरेआम हत्या के बाद पुलिस प्रशासन चौकस है। सूत्रों के मुताबिक Jharkhand के अमन चैन को बिगाड़ने के लिए सोशल मीडिया पर भावनाओं को भड़काने वाली टिप्पणियां की जा रही है। इस पर साइबर सेल और पुलिस की पैनी नज़र बनाए हुए हैं। जांच के दौरान ऐसे ऐसे मैसेज सामने आए हैं जो शहर के अमन चैन में जहर घोल सकते हैं। ऐसे लोगों की पहचान कर कार्रवाई की तैयारी की जा रही है। पुलिस से बचने के लिए नक्सली दे रहे ग्रामीणों की बलि। Jharkhand में नक्सली संगठन दम तोड़ रहे हैं, आत्मसमर्पण कर मुख्य धारा में लौटने को आतुर दिख रहे हैं। वहीं बचे हुए माओवादी ग्रामीणों की जान लेकर पुलिस से खुद को बचा रहे हैं। बता दें, बंदूक के बल पर जनता के लिए संघर्ष का दावा करने वाले नक्सली संगठन अपनी विचारधारा से कोसों दूर हो चुके हैं। नक्सली संगठनों में ना ही कोई विचारधारा बचा है और ना ही कोई सिद्धांत। जिस ग्रामीण जनता को विश्वास में लेकर अपनी सल्तनत को कायम रखने की कोशिश करते थे, अब वे उन्हीं के दुश्मन बन बैठे हैं। ईद को लेकर धनबाद में विशेष तैयारी, सात जोन में जिला बटा। ईद उल फितर को शांतिपूर्ण, सौहार्दपूर्ण व हर्षोल्लास के साथ संपन्न कराने के लिए जिला दंडाधिकारी सह उपायुक्त संदीप सिंह, वरीय पुलिस अधीक्षक श्री संजीव कुमार तथा अपर जिला दंडाधिकारी कमलकांत गुप्ता ने संयुक्त आदेश जारी कर जिले को सात जोन में बांटा है। सभी जोन में जोनल दंडाधिकारी एवं पुलिस पदाधिकारी की प्रतिनियुक्ति की गई है। वहीं सभी इकतीस थाना व बाईस ओपी में पुलिस पदाधिकारी के साथ दंडाधिकारी भी मौजूद रहेंगे। 2018 बैच के एक दरोगा ने पीएलएफआई तक पहुंचा रहा था सुरक्षा बलों के हर ऑपरेशन की सूचना। 2018 बैच के एक दरोगा ने एक बार फिर Jharkhand पुलिस को शर्मसार किया है। यह दरोगा खूंटी जिला बल का मनोज कच्छप है, जिस पर उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के 25 लाख के इनामी दिनेश गोप का सहयोगी होने की पुष्टि हो चुकी है।
उस पर खूंटी पुलिस के हर अभियान की सूचना को उग्रवादियों तक पहुंचाने के आरोप की पुष्टि हुई है। बता दें, आरोपों की पुष्टि के बाद खूंटी के एसपी की अनुशंसा पर Ranchi रेंज के डीआईजी ने उसे बर्खास्त कर दिया है। एसपी ने विभागीय कार्रवाई के बाद अपनी अनुशंसा में लिखा था कि इस दरोगा का विभाग में बने रहना सुरक्षा के दृष्टिकोण से घातक है। Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन ने ईडी से मांगा दो हफ्ते का समय। दस्तावेज में हेराफेरी कर सेना के कब्जे वाली जमीन की खरीद बिक्री के मामले में Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन ने ईडी के समक्ष पेश होने से पहले गुरुवार को दो हफ्ते का समय मांगा है। मालूम हो कि शुक्रवार 21 अप्रैल 2023 को Ranchi स्थित ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय में पूर्व डीसी को हाजिर होने का निर्देश दिया गया था। ईडी ने दस्तावेज में जालसाजी कर सेना की जमीन की खरीद बिक्री के मामले में 13 अप्रैल 2023 को पूर्व डीसी छवि रंजन, Ranchi स्थित बड़गाई के सीओ मनोज कुमार, कर्मचारी भानु प्रताप और जमीन कारोबारियों समेत 18 लोगों के 21 ठिकानों पर छापा मारा था। Jharkhand के पाँच जिलों के पुलिस पदाधिकारियों का पासपोर्ट वेरिफिकेशन की ट्रेनिंग। Ranchi के डोरंडा स्थित जयपवन सभागार में गुरुवार को पासपोर्ट सत्यापन सेमिनार का आयोजन किया गया। इसमें मुख्य अतिथि के रूप में क्षेत्रीय पुलिस उप महानिरीक्षक अनूप बिरथरे, Ranchi के वरीय पुलिस अधीक्षक किशोर कौशल, ग्रामीण पुलिस अधीक्षक नौशाद आलम, प्रशिक्षु पुलिस अधीक्षक ऋत्विक श्रीवास्तव सहित भारतीय विदेश सेवा आईएफएस की वरीय पदाधिकारी मनीता के सहित क्षेत्रीय पासपोर्ट कार्यालय के वरीय पदाधिकारी मौजूद थे। इस दौरान इन्हें पासपोर्ट वेरिफिकेशन के दौरान कई सावधानियां बरतने का निर्देश दिया गया। बता दें, पासपोर्ट सत्यापन सेमिनार में Ranchi क्षेत्र के पाँचों जिले गुमला, सिमडेगा, लोहरदगा, खूंटी और Ranchi के करीब 250 सब इंस्पेक्टर रैंक के पदाधिकारी ने भाग लिया। ठेका मजदूरों के महंगाई भत्ते में वृद्धि, मजदूरी में पैंतीस सौ रुपये की बढ़ोतरी। श्रमिकों के प्रति संवेदनशील सरकार ने ठेका मजदूरों की मजदूरी से जुड़े महंगाई भत्ते में वृद्धि कर दी है। इससे विभिन्न कैटेगरी के मजदूरों की मजदूरी में लगभग सवा दो हजार से लेकर साढ़े तीन हजार रुपये तक की बढ़ोतरी हो गई है। सरकार ने ठेका मजदूर नियमावली उन्नीस सौ बहत्तर के नियम 25 के उपनियम दो के खंड पाँच के उपखंड बी द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए ठेका श्रमिकों की सेवा शर्तों एवं देय मजदूरी का निर्धारण किया है। बता दें, श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग द्वारा एक चार दो हज़ार तेईस की तिथि से अधिसूचित परिवर्तनशील महंगाई भत्ता की दरें तय कर दी गई है, जो ठेका श्रमिकों को देय होगी। इसके लिए सरकार ने आदेश जारी कर दिया है। पलामू में बाइक चोर गिरोह का खुलासा, चार आरोपी गिरफ्तार। अपराध के खिलाफ पलामू में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पलामू पुलिस ने पांकी थाना क्षेत्र से चार बाइक चोरों को पकड़ा है। बाद में उनकी निशानदेही पर चोरी की अठारह बाइक बरामद की गई। पुलिस ने सभी चोरों को जेल भेज दिया है। एसपी अभियान सह सदर एसडीपीओ ऋषभ गर्ग ने पत्रकारों को बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने सटीक प्लानिंग बनाई। तकनीकी सेल की मदद से कार्रवाई करते हुए बाइक चोर का खुलासा हुआ।
पलामू पुलिस के अनुसार ये बाइक चोर गिरोह के चोर लातेहार, चतरा और पलामू के अलग अलग क्षेत्रों से बाइक चोरी कर पांकी और मनका थाना क्षेत्र में लाकर बेचने एवं खरीदने का कार्य करता था। Jharkhand में एक दिन में कोरोना के 50 नए केस मिले। राज्य में कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। राज्य में कोरोना संक्रमण की जांच में बढ़ोतरी होने के कारण संक्रमितों की भी अधिक पहचान संभव हो पा रही है। बता दें, स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार संक्रमण दर लगभग एक प्रतिशत रह रही है। बुधवार को राज्य के विभिन्न जिलों में इक्यावन सौ नब्बे लोगों की कोरोना जांच हुई, जिसमें इक्यावन संक्रमित पाए गए। इससे एक दिन पहले मंगलवार को कुल सैंतालीस सौ सतासी लोगों की कोरोना जांच हुई थी, जिसमें भी 45 लोग संक्रमित पाए गए थे। पंकज मिश्रा के सहयोगी बच्चू यादव को धमकी मामले में मिली जमानत। Jharkhand हाई कोर्ट से पंकज मिश्रा के सहयोगी बच्चू यादव की जमानत याचिका पर गुरुवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद हाई कोर्ट ने प्रार्थी को राहत देते हुए जमानत की सुविधा प्रदान कर दी है। हालांकि बच्चू यादव फिलहाल जेल से नहीं निकल पाएगा। अदालत से उसे धमकी देने के आरोप में जमानत मिली है, लेकिन ईडी ने उस पर मनी लॉन्ड्रिंग का मामला भी दर्ज किया है। इस मामले में निचली अदालत से राहत नहीं मिलने के बाद बच्चू यादव ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल कर जमानत देने की गुहार लगाई थी। बता दें कि साहेबगंज के मुफस्सिल थाना में बच्चू यादव के खिलाफ वर्ष 2021 में मामला दर्ज कराया गया था। बाबूलाल मरांडी ने गिरिडीह जिला निबंधक पर लगाया दस्तावेजों से छेड़छाड़ का आरोप। पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने गिरिडीह के जिला निबंधक के कामकाज की जांच कराने की मांग की है। इस संबंध में उन्होंने मुख्य सचिव को पत्र भेजा है। पत्र में उन्होंने गिरिडीह के किशन कुमार सिन्हा और इंद्रजीत यादव से प्राप्त आवेदन का हवाला देते हुए कहा है कि सहदेव मेहरा तत्कालीन जिला अवर निबंधक Ranchi संजीवनी बिल्डकॉन जमीन घोटाले के मुख्य आरोपी में से एक थे। मरांडी ने आरोप लगाया है कि उन्होंने निबंधक पद पर रहते हुए जमीन माफियाओं को गलत तरीके से जमीन के दस्तावेज में छेड़छाड़ कर संजीवनी बिल्डकॉन को फायदा पहुंचाया है। इसके अलावा सैकड़ों लोगों द्वारा जमीन खरीदी के लिए जमा की गई राशि को हड़प लिया है। पूर्वी सिंहभूम की तीन बालू घाटों की जल्द होगी नीलामी। छह सालों से अटके हुए पूर्वी सिंहभूम के बालू घाटों में से मात्र तीन बालू घाटों की नीलामी पहले चरण में जल्द की जाएगी। सूत्रों के मुताबिक जिले में दो श्रेणियों में कुल बारह बालू घाट चिन्हित किए गए हैं, जिसमें से नीलामी हो रहे तीन बालू घाटों को एक बालू घाट बहरागोड़ा अंचल के बनकट्टा का है। यह छोटा बालू घाट है। स्वर्णरेखा नदी के किनारे यह चार पॉइंट चार जीरो हेक्टेयर में फैला है। जिला खनन विभाग एक कैटेगरी में रहकर इस घाट की नीलामी की तैयारी की है। एक कैटेगरी में दस हेक्टेयर से कम वाले बालू घाटों को रखा गया है।
गुमला में कुपोषण के खिलाफ छिड़ी जंग। गुमला लोक प्रशासन में बेहतर जिला है। यहाँ कई सफल प्रयोग हुए हैं, जिसका सीधा लाभ आमजन को मिल रहा है, जिसमें जिले को कुपोषण मुक्त बनाने की दिशा में किया गया प्रयास भी शामिल है। बता दें, उपायुक्त सुशांत गौरव की पहल से गुमला कुपोषण मुक्त जिला बनने की दिशा में बढ़ रहा है। जिले में एनीमिया मुक्त अभियान, समर अभियान, पोषण माह, कुपोषण मुक्त अभियान सहित कुपोषण के खिलाफ कई नवाचारी उपाय हो रहे हैं। इससे लोग भी जुड़ रहे हैं। कुपोषण को खत्म करने के लिए साग सब्जी की खेती पर जोर दिया गया है। खेतों के अलावा घर के आंगन, गमला, छत पर भी साग सब्जी की खेती के लिए लोगों को उपयोग कर रहे हैं। 30 जून तक ऑनलाइन होल्डिंग टैक्स जमा करने पर 10 प्रतिशत की छूट। देवघर शहरी क्षेत्र के लोगों को 30 जून तक ऑनलाइन होल्डिंग टैक्स जमा करने पर 10 प्रतिशत की छूट मिलेगी। महिला, वरिष्ठ नागरिक, दिव्यांग और सेना के जवानों को अतिरिक्त पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। इन्हें कुल पंद्रह प्रतिशत की छूट मिलेगी। अधिक जानकारी के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। इस नंबर पर कॉल कर अपने बकाया टैक्स से संबंधित पूरी जानकारी ले सकते हैं। बता दें, नगर आयुक्त शैलेंद्र कुमार लाल ने निगम सभागार में बैठक कर यह जानकारी दी है। धनबाद फूड पॉइजनिंग मामले में डीसी ने पाँच सदस्यीय टीम का किया गठन। बुधवार की देर रात बलियापुर प्रखंड की कर्माटांड पंचायत के हुचुक गांव में लगे भोक्ता मेला में चाट गुपचुप खाने से बीमार हुए बच्चों के मामले में उपायुक्त संदीप सिंह ने जांच कमेटी गठित कर दी है। उन्होंने बताया कि फूड पॉइजनिंग की वजह से कई लोगों के बीमार होने की सूचना मिली है। पूरे मामले की जांच को लेकर पाँच सदस्यीय टीम गठित कर दी गई है। एक सप्ताह के भीतर रिपोर्ट देने को कहा गया है, उसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। ज्ञात हो कि मेला से घर जाने के बाद बड़ी संख्या में बच्चे सहित बड़े लोगों को उल्टी होने लगी। सभी को भर्ती कराया गया था, जहां उनका इलाज के बाद गुरुवार को घर भेज दिया गया। धन्यवाद।